हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। अभी जो गर्मी है वो बहुत ज़्यादा पड़ रहा है और इस टाइम पर ज़रूरी है डॉग्स का अच्छे से केयर करना, क्योंकि आप लोग छोटी छोटी गलतियां करते हैं तो उससे जो डॉग है उसको दिक्कत हो सकता है और उसे गर्मी लग सकता है, जिससे उसका हेल्थ भी ख़राब हो सकता है। तो गर्मियों में आपको कैसे केयर करना है और क्या करना चाहिए, सारी बातें आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और अच्छी होने वाली है, तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करके और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कि आप लोगों को कैसे केयर करना चाहिए और क्या आप लोग गलतियां करते हैं जिससे डॉग को दिक्कत हो सकता है। तो चलिए वो जानते हैं। तो देखिए नंबर वन, सबसे पहली गलती क्या करते हैं डॉग ओनर कि बहुत सारे लोग हैं जो कि अपने डॉग को बाहर ही रखते हैं। अब देखिए इतना हाई टेम्परेचर है, काफ़ी गर्म मौसम है, तो इस टाइम पर अगर आप लोग बाहर रखते हैं तो डॉग को दिक्कत हो सकता है। भले ही वो छाँव में हो, लेकिन आप लोग अगर घर के बाहर रखते हैं गर्म मौसम में तो दिक्कत हो सकता है। आपको बाहर रखना ही है तो आप लोग रख सकते हैं, लेकिन सुबह के टाइम में आप लोग रख सकते हैं जब गर्मी कम होती है। लेकिन जब आगे टाइम बढ़ता है और गर्मी काफ़ी ज़्यादा पड़ने लगती है तो उस टाइम पर आपको अंदर रखना है। बाहर आप लोग रखते हैं तो मैंने बताया ही गर्मी से डॉग को दिक्कत हो सकता है, उसका हेल्थ ख़राब हो सकता है। इसके अलावा शाम को भी आप लोग बाहर रख सकते हैं डॉग को, जब धूप चला जाता है उस टाइम पे, तो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता है। तो देखिए आपको करना क्या है कि गर्म मौसम में आपको बाहर नहीं रखना है, आप लोग घर के अंदर उसे रखिए और उसके पास एक फ़ैन प्रोवाइड कीजिए जिससे उसको हवा भी लगे और काफ़ी बढ़िया रहे वो। आगे बात करें नंबर टू, तो आपको उसके वॉकिंग रूटीन को चेंज करना है, क्योंकि देखिए जब ठंड का मौसम होता है तो उस टाइम पर हम लोग चाहे जब अपने डॉग को वॉक कराते हैं धूप में भी, क्योंकि उस टाइम पर ज़्यादा ठंड होता है तो उसे धूप का भी ज़रूरत होता है डॉग को। लेकिन अभी गर्मी का मौसम है तो उसमें आपको एकदम धूप से बचाना है डॉग को। अगर आप लोग ले जाते हैं धूप में तो बहुत सारा दिक्कत डॉग में हो सकता है, जैसे डॉग को सनबर्न हो सकता है, इसके अलावा हीट स्ट्रोक हो सकता है और साथ ही साथ उसका जो पॉस है यानी कि जो पैर है, धूप में ले जाएंगे आप लोग, उसका जो पैर है वो भी जल सकता है। तो आपको करना क्या है कि आपको सुबह सुबह वॉक कराना है, जब धूप नहीं होता है उस टाइम पर सुबह सुबह आप लोग वॉक करा सकते हैं, जब रोड वगैरह सब ठंडा होता है, और शाम को भी आप लोग वॉक करा सकते हैं जब धूप चला जाता है उस टाइम पर, तो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट रहेगा। नेक्स्ट आगे बात करें तो आप लोग उसे कूल डाउन रखिए, यानी कि उसे ठंडा रखिए। जैसे हम लोग गर्मियों के टाइम में कोल्ड ड्रिंक वगैरह, आइसक्रीम वगैरह ये सारी चीज़ें हम लोग लेते हैं, तो पैसा आपको डॉग में नहीं करना है। आपको ऐसा नहीं करना है कि कोल्ड ड्रिंक वगैरह आप लोग दे दे रहे हैं डॉग को, ऐसा काम आपको नहीं करना है। आपको मैं कुछ चीज़ें बता रहा हूँ जो कि आपको देना है, जिससे आपका डॉग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो देखिए कुछ ऐसे फ्रूट्स हैं जो कि आपको देना है अपने डॉग को, मैं वीडियो भी स्पेशल आपके लिए बनाया हूँ गर्मियों के लिए, तो वहाँ पे आपको डिटेल में बताया गया है कि आप लोग कौन सा फ्रूट दे सकते हैं और क्या दे सकते हैं। वो वीडियो आप लोग देख सकते हैं जहां पर मैं आपको डिटेल में बताया हूं। लेकिन फिलहाल अभी भी मैं आपको कुछ चीज़ें बता दे रहा हूं जिसे आपको देना चाहिए। तो चलिए जानते हैं। तो देखिए, फ्रूट पे आप लोग चाहे तो आप लोग मैंगो दे सकते हैं या फिर वाटरमेलन भी दे सकते हैं। ये दोनों ही काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता है डॉग के लिए। इसे देने का तरीका मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। ट्रीट के हिसाब से आप लोग दे सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होगा। आपको करना क्या है, जो भी आप लोग देना चाहते हैं, चाहे मैंगो चाहे वाटरमेलन, आपको उसे छोटे छोटे पीसेस में कर लेना है और उसके बाद आप लोग पानी के साथ में उसे फ्रीज कर सकते हैं, यानी कि छोटे छोटे आइस में आप लोग उसे बना करके इस तरीके से दे सकते हैं, जिससे काफ़ी बढ़िया बेनिफिट भी होगा। आप लोग फ्रूट भी दे देंगे और साथ ही साथ आपका डॉग इंजॉय भी करेगा। तो इस तरीके से आप लोग फ्रूट को दे सकते हैं। इसके अलावा फ्रूट के अलावा कुछ देना चाहते हैं तो कर्ड दे सकते हैं, यानी कि दही को दे सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होता है डॉग में, आपको पता ही है, तो इसे भी आप लोग दे सकते हैं। डायरेक्ट कर्ड को दे सकते हैं, प्लेन कर्ड, कुछ भी जो शुगर वाला होता है वो वाला नहीं देना है, प्लेन कर्ड आपको देना है। तो काफ़ी बढ़िया रहेगा आपके डॉग के लिए और आपके डॉग को ठंडा भी रखेगा और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया भी रहेगा। साथ में आप लोग बटर मिल्क देना चाहते हैं तो बटर मिल्क को भी दे सकते हैं, यानी कि छाछ को दे सकते हैं। इसका भी देने का काफ़ी अच्छा बेनिफिट है, तो इसे भी डायरेक्ट आप लोग दे सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। आगे बात करें तो आपको अपने डॉग को हीट स्ट्रोक से बचाना है। जैसा कि मैं पहले आपको बताया कि आपको धूप में नहीं रखना है, बाहर नहीं रखना है, तो वो तो आपको करना ही है, अंदर छाँव में रखना है, घर में रखना है और साथ ही साथ उसको आपको फ़ैन प्रोवाइड करना है या फिर कूलर भी प्रोवाइड आप लोग कर सकते हैं अगर आप लोग करना चाहें तो। लेकिन एक फ़ैन तो आपको देना ही होगा अपने डॉग को, जिससे उसे कोई दिक्कत ना हो। तो आप लोग छाँव में रखिए, क्योंकि इस टाइम पर हीट स्ट्रोक काफ़ी ज़्यादा डॉग में हो रहा है। साइन भी आपको मिल सकता है अगर हो गया होगा तो। देखिए होगा क्या कि डॉग काफ़ी ज़्यादा हाँफेगा, चल नहीं पाएगा सही से, इसके अलावा वोमिटिंग काफ़ी ज़्यादा करेगा, तो ऐसा दिक्कत हो सकता है हीट स्ट्रोक में। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखिएगा। पानी वगैरह आप लोग टाइम टू टाइम दीजिए उसे और साथ में उसे फ़ैन वगैरह प्रोवाइड कीजिए, छाँव में रखिए। नेक्स्ट आगे बात करें तो कुछ ऐसे डॉग ब्रीड हैं जिन्हें गर्मी काफ़ी ज़्यादा लगता है। अगर आपके पास है तो आपको ये जानना काफ़ी ज़रूरी है कि उसको केयर काफ़ी ज़्यादा आपको करना चाहिए। जैसे साइबेरियन हस्की है तो उसको आपको एसी प्रोवाइड करना ही होगा, क्योंकि इतना ज़्यादा टेम्परेचर हाई है तो आप लोग फ़ैन के सहारे उसे नहीं रख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो सकता है और वो बीमार हो सकता है। तो आपको एसी प्रोवाइड करना ही होगा उसको अच्छे से रखने के लिए। लेकिन अगर आप लोग नहीं करवा पा रहे हैं, एसी को प्रोवाइड नहीं करवा पा रहे हैं किसी दिक्कत से, तो आपको उसके पास कूलर लगाना काफ़ी ज़रूरी है। अगर आप लोग कूलर लगाते हैं तो काफ़ी बढ़िया रहेगा, गर्मी उससे कम लगेगा और काफ़ी अच्छा रहेगा। साथ ही साथ साइबेरियन हस्की की तरह ही सेंट बर्नार्ड है, ये भी अगर ब्रीड आपके पास है तो आप लोग को ध्यान रखना ज़रूरी है, इसे भी गर्मी काफ़ी ज़्यादा लगता है, तो इसे भी इसी तरीके से आपको रखना है। गर्मी बहुत ज़्यादा है क्योंकि बीमार पड़ सकता है। तो जो जो भी ब्रीड हैं जिन्हें ज़्यादा गर्मी रखता है तो उसको आप लोग एसी या फिर कूलर प्रोवाइड कीजिए, जिससे वो काफ़ी बढ़िया रहे। नेक्स्ट आगे बात करें तो आप लोग अपने डॉग को अगर ऐसी जगह पर रखते हैं जहाँ पर थोड़ा भी हवा वगैरह नहीं आ रहा है, मैं घर के अंदर की ही बात कर रहा हूँ, ऐसे जगह पर अगर आप लोग डॉग को रखते हैं जो रूम काफ़ी ज़्यादा पैक है, कहीं से भी हवा नहीं आ रहा है और आप लोग उसे फ़ैन भी नहीं लगाए हैं और रूम भी काफ़ी ज़्यादा गर्म है, तो वहाँ पर आप लोग रखते हैं तो डॉग को दिक्कत हो सकता है। तो ऐसी जगह पर आपको नहीं रखना है। आप लोग रख ही रहे हैं तो ऐसी जगह पर रखिए कि हवा वगैरह आता रहे वहाँ पर, और साथ ही साथ आप लोग एक फ़ैन उसके पास लगाइए जिससे उसे दिक्कत ना हो। तो इन्हीं छोटी-छोटी बातों को आपको ध्यान में रखना है। अगर आप लोग कोई गलती करते हैं तो डॉग बीमार भी हो सकता है, तो इसीलिए मैं आपको सारी बातें बता रहा हूँ। नेक्स्ट आगे बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि है डॉग को हाइड्रेट रखना है, यानी कि गर्मियों में ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो देखिए आपको करना क्या है, आपको अपने डॉग को हमेशा पानी देना है, यानी कि गर्मियों के टाइम में बहुत सारे ओनर हैं भूल जाते हैं पानी ही देना, तो ये गलती आपको नहीं करना है। पानी आपको टाइम से देना है और पानी थोड़ा सा ठंडा होना चाहिए, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं, थोड़ा सा हल्का ठंडा होना चाहिए जो आपका डॉग आसानी से पी सके और उसके लिए काफ़ी बढ़िया हो। तो जब जब पानी पी रहा है डॉग, ज़्यादा पानी पी रहा है, तो इसका मतलब है कि आपको हमेशा ही उसके पास पानी रखना होगा, क्योंकि ज़्यादा डॉग पी रहा है तो आप लोग हमेशा ही पानी उसके पास रखिए और फ्रेश वाटर रखिए, जिससे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। नेक्स्ट आगे बात करें तो आपको उसे बाथिंग कराना है, यानी कि नहलाने की बात मैं कर रहा हूँ। अब देखिए टाइम से बहुत सारे ओनर हैं हफ्ते में एक ही बार नहलाते हैं और नहलाना भी चाहिए, लेकिन अभी जो टेम्परेचर है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है, तो आप लोग हफ्ते में दो बार नहला सकते हैं। एक बार आप लोग शैम्पू से नहला सकते हैं और जब हफ्ते में दो बार आप लोग दूसरी बार नहलाते हैं तो आप लोग बिना शैम्पू का डायरेक्ट नहला सकते हैं, क्योंकि देखिए रोज़ रोज़ आप लोग मत नहलाइएगा। काफ़ी सारे ओनर है अब गर्मी है तो रोज़ नहला देंगे, तो ये काम आपको नहीं करना है, क्योंकि इससे होता क्या है कि जो उसका बाल वगैरह है वो डैमेज होने लगता है और हेयर फॉल होने लगता है। तो रोज़ आपको नहीं नहलाना है, आप लोग हफ्ते में दो से तीन बार नहला सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा बेस्ट रहेगा। आगे बात करें तो इस सीज़न में डॉग जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा थक जाते हैं जल्दी। अब देखिए होता क्या है कि गर्मी काफ़ी ज़्यादा है और आप लोग उसे दौड़ाते हैं और एक्सरसाइज वगैरह कराते हैं तो बहुत जल्दी थक जाएगा। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि आपको एक्सरसाइज ज़्यादा नहीं कराना है गर्मी के टाइम में, आप लोग पहले से थोड़ा कम करिए और उसको टाइम चेंज करिए। धूप में आपको नहीं कराना है ये सब काम। जब सुबह में ठंडा मौसम है तो थोड़ा बहुत एक्सरसाइज करा दीजिए, बहुत ज़्यादा नहीं कराना। ठंड के मौसम में आप लोग करा सकते हैं एक्सरसाइज जितना भी आप लोग चाहें, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन गर्मी के टाइम में आपको कम कराना है। नेक्स्ट आप आगे बात करें तो आपको ग्रूमिंग करना चाहिए टाइम पे। देखिए गर्मियों में ग्रूमिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है अगर आप लोग टाइम से करते हैं तो जो उसके जो बाल हैं वो फंसे हुए हैं, टूटे हुए जो बाल हैं उसके बॉडी में वो सारे निकल जाएंगे, तो काफ़ी बढ़िया रहेगा और डॉग को ठंडा भी रखेगा। तो आप लोग ग्रूमिंग भी टाइम से उसका कीजिए। तो इस तरीके से आप लोग गर्मियों में अपने डॉग का केयर कीजिए, आपका डॉग काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेगा और बढ़िया रहेगा। तो अभी के लिए बस इतना ही, हम लोग मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।